दोस्तो बिग बॉस सीजिन 16 का आज का एपिसोड काफ़ी कमाल का और काफ़ी धमाकेदार रहा क्योंकि आज का एपिसोड के दोरान घर के अंदर फैमिली मेंबर्स की एंट्री हुई थी जहां सबसे पहले फराग खान घर के अंदर आई तो वहीं इसके बाद सिव की माता जी और प्रेंका के भाई की भी घर के अंदर एंट्री हुई जो कि पूरे एक दिन के लिए घर के अंदर रुकने वाले हैं और दोस्तो घर के इंदर आए इन सदश्यों को देखकर घर वाले बुरी तरीके से इमोशनल होकर फूट फूट कर बच्चों की तरह रोते हुए नजरा है वहीं दोस्तो फराग खान ने यहाँ पर करके सभी कंटेस्टेंट की तारीव की तो कहीं न कहीं उन्होंने एमसी स्टेंट को अपना बच्चा बताया और उनको किस करते हुए उनको काफी प्यार दिया यह देखकर कहीं न कहीं एमसी स्टेंट को अपने मा की याद आ गई और एमसी स्टेंट उनके सामने आंस चलकाने से अपने आपको नहीं रोग पाए वहीं दोस्तों दूसरी और सीव उठाकरे भी फराखान को देखकर काफी एमोशनल हो गए थे इसके लावा साजी तो बूरी तरीके से रोप पड़े थे लेकिन दोस्तों जब घर के अंदर सीव की माता जी आई तो सभी की हालत काफी खराब हो गई आई सभी काफी एमोशनल हो गए थे क्योंकि दोस्तों सीव की ममी की सादगी देखकर कही न कहीं घर वाले काफी हैरान हो गए वह बहुत ही सिंपल और सरल स्वभाव के हैं और इतनी सिंपलिस्टी देखकर कहीं न कहीं घर वाले काफी ज़्यादा बाउख नज़े रहे और उन्होंने जिस तरीके से सभी को प्यार दिया सभी को अपनी मा की याद आने लगी फिलाल दोस्तों आपको आज के एपिस्टोड के दुरान ये सीन कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं यदि आप भी इन सभी के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें